Hello friends welcome back to my channel तो आज हम बात करेंगे ग्रीड मैथड के बारे वे कि हम ग्रीड मैथड से कैसे आउटलाइन ड्रो कर सकते हमारे रेफरेंस फोटो से तो बहुत सारे तरीके हैं कि आप इजीली आउटलाइन ड्रो कर सकते हैं उसमें से ग्रीड मैथड है जो सबसे मतलब उस मैथड से आप एकडम परफेक्ट आउटलाइन ड्रो कर सकते हैं तो उसी की बारे में बात करेंगा और यह बीगिनर्स के लिए बहुत ही हेल्फूल होले वाला है जिसके फ Snaking बहुत ही अँच्य है लीकिं प्रोपर्शन्स बहुत ही वीक है जिसके वीड वीडेयो को अगर आप एक बार समझ जाएंगे तो आपको को ranked 2023 नहीं ही रहे तो यास मैं ट्राइ करूंगा कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाए और दूसरी बात कि ग्रीड मेथड को यूज करने से पहले आपकी लाइन ब्रैक्टिस अच्छी होनी चाहिए क्योंकि इसमें बहुत सारी आने वाले है तो एक तापकी लाइन ब्रैक्टिस बहुत ही अ लेकिन उसके सामने देखे तो फैर मिवन देखे तो देंगे उसके सामने ये परफेक्ट आउट्राइन देता है एकदम एक्यूरेट आउट्राइन देता है तो यस हमिआ एस स्टार्ट करते है 29, Ken Está Reade, मैं मैं sahasem करें बहुत क्यों आप कर दो कि तो मैं क्या करोंगा पहले तो आपको सब मैं मैं आज आपको करके दिखाऊंग । कि मैं पूरी आउट ला करूं और तो मैं आपको दीखा दिता kilometers कि मैंने कौन सा फोटो चूज किया हुए यह तो येस तो मेरे पास ये ए-3 size का पेपर है जिसमें ये मेरे पास फोटो है जिसमें आप अब मैंने a3 size में डॉक किया हुआ है अब a4 में भी कर सकते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है लेकिन अभी मैंने a3 में किया है तो येस आप चलिये start करते है और start करने से पहले वीडियो पसंद आयते हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे चैनल के वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए तो येस लेट स्टार्ट अगर आप बिगिनर है तो आप प्रिंट आउट लेके मेरे जैसे ही ड्रॉइंग कीजिए तो अच्छा रहेगा आप फोन से भी कर सकते हैं लेकिन प्रिंट आउट अभी बिगिनर के लिए बैस्ट है तो प्लीज आपको सबसे ज़रूरी चीज है तो इसके लेने के बाद इसके डिफरेंस में आपको हैं आपको नट्स लगाना है अपको मार्क लगा देना है कि यह दिने लगाया ना निए आप आप देख सकते हैं यह अजय सकते हैं और इहां कि आप चितना डिफरence आते लिक क्यूबे में मतलब कि अगर आपको 2 cm की बज़ाए 1 cm लेना है तो भी आप ले सकते हैं और शाहद 3 cm लेना है और 3 भी लेच सकते हैं यह सब आप पर डिपेंड करता है तो यह अगर दीखिए मैं कैसे अब लाइन्स लगा रहा हूं बस आपको पूरे कागस पर पूरे मतलब पेपर पर ऐसी लाइन्स लगा देने हैं 2-2 cm के डिफरेंस में पहले सीधी फिर होरिजोंटल और देखिए आप मैं पास्वार कर देता हूं खाया आप तो देखिए अरड हमारी जो सीधि लाइन है वो कमप्लेट हो गए पेपर को थोड़ा तेडा कर देते हैं मतलब और अब क्या करना है अब को तके निए जो तो हमारी 30 लाइन होने वाली थी वह अब ड्रॉप करने है जो क्या होगा उस पर 크ास होगी और हमारा स्क्वेर बन जाएगा तो बस हमको यही करना है सार्, इसका भी जो दो लाइन का भी difference होगा वो भी two centimeter ही होगा जिसे क्या होगा सारा हमारा पूरी मैं, पूरा जो खतम होगा जभा हमारी line है बनना तब क्या होगा कि पूरा, पूरा drawing two two centimeter के square में divide हो जाएगा तो बस हमको यही करना है तो yes, आप process दीखे पूरी तो आपको समझ में आ जाएगा तो अब आपको सेम प्रोसेस ऐसी बुक में करनी है अपने तो वह मैं आपको नहीं दिखा हुआ क्योंकि सेम दिखा के कोई मतलब नहीं तो वह आप ऐसे ही कर सकते हैं और साथी साथ आपको ऐसे नंबर्स दिख लेना है जिसे आपको आसानी रहे एबी सीडी और बाजू में नंबर्स वन टू जीतने हो सके जीतने आपके बॉक्स है उतने चलिए अब मैं आपको प्रोसेस बताता हूं तो देखिए यहां पर देखिए यह आइज है जो पू किस वह मतलब किस नंबर पर है तो यह है हमारी G नंबर ठीक है तो और जी नंबर के बॉक्स में आइस है और 9 नमबर है तो वहां पर आईस है तो वही की वही, सेम दो सेम हमें इसमें ड्रॉ करनी है हमारे पेज पर जो मैंने ड्रॉख की होई है देख सकते हैं तो यह भी मैंने जी बस आपको ऐसे फॉलो करते जाना है कि यह कहां पर है फिर आपको देखना है कि एक बॉक्स छोड़के हमारा जी जी में ही 10 पर है 10 बॉक्स छोड़के 11 तो आपको नमबर्स और यह बॉक्स की खेल है मतलब आप आप इजीले डॉव कर सकते हैं तो यह यह जिसे आप अक्यूर हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 ह वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए तो अब इसका नेक्स पाट आएगा शेडिंग का तो उसके लिए वेट कीजिए और मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स टूडियो में बाइबाइ